Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपने YouTube channel IQ students point. Guys, जैसे कि आप सभी को पता है कि अभी second year annual mode and semester mode students के असाइनमेंट फिनिश हुए हैं। तो देखो बच्चों, आप लोगों का क्वेश्चन और डाउट ये रहते हैं कि मैम जब पहले सेमेस्टर का रिज़ल्ट नहीं आया और आगे के सेमेस्टर का Syllabus नहीं आया तो हम पढ़े कैसे। देखो, आप लोगों के जो मेन कोर होते हैं वो ncweb और रेगुलर कॉलेजेस के बच्चों से बिल्कुल सेम होते हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंडर में S O L school of open learning, ncweb और रेगुलर तीनों आती हैं। तो आप तीनों के Syllabus भी सेम होते हैं। रेगुलर बच्चों की जो पढ़ाई है वो स्टार्ट कब की हो चुकी है, क्योंकि उन बच्चों के पेपर भी होने वाले हैं, क्योंकि उनके पेपर आपसे एक मंथ पहले होते हैं, इसलिए आप लोगों से पढ़ाई भी उनसे पहले स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, सो आप लोग उनसे अपना Syllabus ले सकते हैं। पढ़ने का दिल आपका होना चाहिए, नहीं तो आप अगर पढ़ने के दिल है, हिम्मत है, आपका मन है, तो आप मुझे बोलो, कमेंट बॉक्स में बोलो, टेलीग्राम चैनल पे बोलो, बहुत सारे बच्चे व्हाट्सएप पे भी बोलते हैं, तो आप मुझे बताओ कौन से सब्जेक्ट का Syllabus चाहिए, मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगी, कोई इशू नहीं है। ठीक है, सो आज की वीडियो में हम political science honours 5th Semester के मेन कोर जो हैं उनके बारे में बात करेंगे। इससे पहले आप लोगों को मैं ये इन्फॉर्म कर दूं कि देखो बच्चों, जैसा कि आप लोगों को पता है, मैंने अभी नोटिस पे वीडियो बनाई थी कि 16 अगस्त से, अ, जो साइंस की स्ट्रीम के बच्चे हैं जिनके प्रैक्टिकल्स होते हैं, असाइनमेंट्स होते हैं, उसके लिए कॉलेज ओपन करा जा रहा है फिज़िकल मोड के लिए। ठीक है, फिज़िकल मोड में बच्चा वो चीज़ें देगा। अगर कोई बच्चा बीमार है या कोविड पेशेंट है तो वो ऑनलाइन भी कर सकता है, इससे कोई इशू नहीं है, लेकिन प्रूफ देना पड़ेगा यूनिवर्सिटी को। तो इस चीज़ को देखते हुए आप लोग ये चीज़ ध्यान में रखो कि आप लोगों के पेपर दिसंबर में होने हैं, तो दिसंबर में आप लोगों के पेपर ऑफलाइन होने के चांसेस 99.9% हैं। जो बाकी के परसेंट आप बचे हुए देख रहे हो ना, उसको तो जहन से निकाल ही दो, माइंड से निकाल दो कि यार ऑनलाइन हो भी सकते हैं या नहीं। तो इस हिसाब से अपनी प्रिपरेशन करके चलो। ठीक है, सो आज की वीडियो में आपके जो दो मेन कोर सब्जेक्ट हैं, इस साल 5th Semester में आपको दो मेन कोर सब्जेक्ट दिए गए हैं, क्लासिकल पॉलिटिकल थ्योरी और Indian political thought 1। Indian political thought 1 इसमें मिलेगा और IPT 2 आपको 6 Semester में मिलेगी। CPT और IPT का Syllabus मैं आपको इस वीडियो में इंग्लिश में बताऊंगी। इनकेस आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो हिंदी मीडियम का भी मैंने आपको बता रखा है, आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो, आप लोग अगर इसमें कुछ नहीं समझ में आए कि यार नहीं आया थोड़ा बहुत इंग्लिश में समझ, तो आप उसको एक बार हिंदी वाली वीडियो भी देख सकते हो, उसमें ज़्यादा बेटर आपको समझ में आ सकता है। सो, ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्लासिकल पॉलिटिकल थ्योरी का Syllabus देखेंगे। हिंदी में भी मैंने नाम लिख दिया है, कोई इशू नहीं है, आपको पता रहना चाहिए।
CPT का Syllabus आपके पास CPT में चार आपकी यूनिट्स हैं। सबसे पहली है text and interpretation. Text and interpretation में आप लोगों को पाठ और व्याख्या, मीन्स इसमें आप लोगों को थ्योरी में का जो इंट्रोडक्शन होता है वो पढ़ना है। मतलब ये जो आपकी यूनिट वन है बिल्कुल वेली टाइप है कि इसको एक्स्ट्रा जोड़ा गया कि भाई तू भी आ जा, ये जिद कर रही थी कि मैं भी आऊँगी Syllabus में, तो इसको बोल दिया कि भाई आ जाओ आ जाओ, कोई बात नहीं, ठीक है। सो बच्चों आप लोगों को जो टेक्स्ट एंड इंटरप्रिटेशन जो दिया गया है इसके अंदर मेनली CPT का इंट्रोडक्शन आपको पढ़ाया जाएगा क्लासिकल पॉलिटिकल थ्योरी का। बात आती है दूसरी, तो एंटिक्यूटी में आपको प्लेटो और एरिस्टोटल, एंटिक्यूटी प्राचीन काल है, प्राचीन काल में प्लेटो और अरस्तु, प्लेटो एंड एरिस्टोटल ही पढ़ाया जाएगा। उसके बाद आपका आएगा इंटरल्यूड। इंटरल्यूड अंतराल का वक्त होता है, उसमें अंतराल के वक्त में मैकियावेली को सबसे ज़्यादा बेहतर और अच्छा एक वो माना जाता है। राजनीतिक, दार्शनिक और फिलोसफरी तो पता नहीं क्या क्या थे, सब कुछ थे, इनका क्या ही बताऊँ मैं आपको। तो इन सब का फिर इसमें आपको मैकियावेली का पढ़ाया जाएगा। उसके बाद मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ भी बता देती हूँ कि इसके अंदर आपको जो चीज़ें दे रखी हैं ना, तो इन सब चीज़ों में आपको डिटेल से पढ़ाया जाएगा। आप लोगों को याद होगा प्लेटो का न्याय का सिद्धांत आपने सेकंड सेमेस्टर में पढ़ा था, उसके बाद फर्स्ट सेमेस्टर में भी आपने प्लेटो को पढ़ा था। फिर एजुकेशन जो प्लेटो के, प्लेटो ने जो एजुकेशन के बारे में बताया, डेमोक्रेसी के बारे में बताया, वो थोड़ा बहुत थर्ड सेमेस्टर में पढ़ा था। तो ये सारी चीज़ें थर्ड ईयर में आकर आपस में लिंक्ड हो रही हैं। अब यार बीए पूरा ख़त्म करना है तो जाहिर है लिंक्ड ही पढ़ाया जाएगा। तो पहले आपने थोड़ा सा पढ़ा, फिर ज़्यादा पढ़ा, अब पूरा वास्ट हो चुका है ये, तो आपको इसको डिटेल से करके पढ़ाया जाएगा। प्लेटो की एजुकेशन की थ्योरी, उन्होंने वुमेंस और जो आपका गार्डियनशिप है उस पर क्या बोला है, डेमोक्रेसी के बारे में क्या बोला है, किंग और क्वीन का जो एक दार-, दार्शनिक व्यवहार और उनका सारा मतलब सोच रही है उसके बारे में क्या बोला है, और उनकी पॉलिटिक्स को लेके क्या फिलॉसफी है, जस्टिस वाली थ्योरी, बहुत फेमस फेमस जो उनकी सारी थ्योरियाँ हैं वो आपको इसमें पढ़ाई जाएंगी। सेम एरिस्टोटल का भी ऐसा ही है एंड मैकियावेली का भी ऐसा ही है, ठीक है। सो आप लोगों को ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि इसमें आप लोगों को क्या पढ़ाया जाएगा। उसके बाद आपकी बात करते हैं आपके जो नेक्स्ट थ्योरी है, वो सॉरी यूनिट फोर, यूनिट फोर है आपका पोजेसिव इंडिविजुअलिज्म। इसमें ये होता है अधिकार, अधिकार व्यक्तिवाद, ठीक है। इसके अंदर आपको हॉब्स और लॉक के बारे में पढ़ाया जाएगा, इनकी पूरी हिस्ट्री, इनकी जो भी थ्योरीज थी, इन्होंने क्या बोला क्या नहीं बोला, जस्टिफिकेशन ऑफ प्रॉपर्टी, उस टाइम ही इन्होंने जो प्रॉपर्टी के बारे में बोला था। आज आप जानते हैं कि आप, प्रॉपर्टी का जो राइट था उसको हटाकर लीगल राइट बना दिया गया, और किस आर्टिकल के तहत बनाया गया वो भी आप लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, मैंने आपको पढ़ा रखा है, ठीक है। सो अब आगे आते हैं ये था आपका CPT का सिलेबस। अब है आपका IPT. देखिए मैं शॉर्ट फॉर्म में बोल रही हूँ, आप समझ जाओ, बहुत समझदार बच्चे हो, मैं पूरे पूरे नाम लूँगी तो मुझे ज़िंदगी बीत जाएगी इस वीडियो को ख़त्म करते हुए। तो IPT का जो सिलेबस है, IPT की फर्स्ट यूनिट है traditions of pre colonial Indian political thought. अब ये मेन आप लोग, आप जानते हो कॉलोनियलिज्म के बारे में आप लोगों ने पढ़ रखा है हिस्ट्री में, तो इसमें क्या क्या पढ़ोगे आप? ब्राह्मणिक, श्रमणिक, इस्लामिक और जो आपका ये सिनक्रेटिक्स होते हैं ना, ये होते हैं समकालिक, इनके बारे में। और जो आपका ये ऊपर foundation of Indian political thought एप्टीमेटिक जो दे रखे हैं, सॉरी एपिस्ट एपिस्टेमेटिक, तो इसके अंदर आपको मेन थ्योरी पढ़ाई जाएगी परंपराओं की एंड मतलब इंट्रोडक्शन, और उसके बाद ब्राह्मणिक पढ़ाया जाएगा, श्रमणिक, इस्लामिक और आपका जो समकालिक है वो। दूसरी यूनिट है मनु। मनु का जो सोशल लॉ दिया गया है, सामाजिक कानून, वो पढ़ाया जाएगा। कौटिल्य के थ्योरी ऑफ स्टेट की, उन्होंने स्टेट के बारे में क्या थ्योरी, क्या सिद्धांत दिए हैं वो। वेद व्यास शांति पर्व ने राजधर्म के बारे में क्या पढ़ाया है, क्या बताया है, इसके अंदर आपको वो पढ़ाया जाएगा। एंड उसके बाद आपका फिफ्थ यूनिट है अगनसुत्ता। अगनसुत्ता ने थ्योरी ऑफ किंगशिप दे रखी है कि अगनसुत्ता ने बोला है कि राज का सिद्धांत क्या है। बर्नी ने आइडियल पॉलिटी बताई है कि भाई एक आदर्श राजनीति क्या होनी चाहिए। अबुल फजल ने मोनार्की बताई है, मोनार्की साम्राज्य को कहते हैं, शासन को कहते हैं, तो उसके बारे में आपको पढ़ाया जाएगा। और कबीर ने मेन आपको समकालिक जो मैंने अभी सबसे पहले आपको बताया उसको और डिटेल से करके जो पढ़ाएंगे वो कबीर की बातों को पढ़ाया जाएगा। सो I hope आपको अब सिलेबस को लेकर कोई भी डाउट आपका नहीं रहा हो। मैंने आपको classical political theory and Indian political thought दोनों का सिलेबस इंग्लिश और हिंदी दोनों में बता दिया है। आप अपनी प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दो, सिलेबस लिख लो, जल्द से जल्द आपको इनमें से कोई एक सब्जेक्ट या दोनों साथ ही जैसा आपको ठीक लगे। अच्छा, आप लोग मुझे बताइएगा ज़रूर कि आपको पहले कौन सा सब्जेक्ट स्टार्ट करना है, और अगर आप चाहो तो दोनों सब्जेक्ट भी हम साथ में लेकर चल सकते हैं, क्योंकि टाइम अब बहुत कम है, क्योंकि सिर्फ चार महीने आप लोगों के पास दिसंबर में आपके पेपर होने हैं, और उस इन दो सब्जेक्ट्स के अलावा दो सब्जेक्ट्स और हैं, उसका सिलेबस जो है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर लूँगी, तो आप लोगों को उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगी, आप वहाँ से उसको देख लेना। ठीक है स्टूडेंट्स, सो I hope आपको कोई डाउट नहीं रहा हो। इनकेस कोई डाउट हो या सजेशंस हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.